हेलो my dear friends, नमस्कार। Welcome to online Gyan by Anand. तो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप लोगों का हमारी उत्तराखंड की जॉब अपडेट में स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आप लोग अवगत होंगे, हमारे चैनल के माध्यम से आपको अलग अलग जो तरीके से कोई भी समाचार उत्तराखंड में जॉब से संबंधित आता है, चाहे उपनल के जरिए कोई भर्ती आती है, चाहे संविदा के जरिए कोई भर्ती आती है, चाहे दोस्तों परमानेंट बेस पे कोई भर्ती आती है, तो हम आपको इंटरनेट वेबसाइटों के माध्यम से तथा न्यूज़पेपरों के माध्यम से जो भी समाचार उत्तराखंड में आता है उसका आपको तत्पर बताने का, समझाने का प्रयास करते हैं। तो इसी सीरीज़ में आज हम पहुंच चुके हैं उत्तराखंड में जल्द ही 763 पदों पर भर्ती के लिए चयन आयोग को प्रस्ताव भेजा जा चुका है। जल्द ही इन पदों पर भर्ती हमें देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों आपको इस लेक्चर से अवगत कराएं, आपसे एक विनम्र विनती है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो इस तरह की अपडेट समय समय पर पाने के लिए आप हमारे चैनल को नीचे लाल बटन दिखा सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बगल में बेल आइकन ऑन जरूर करें। साथ ही साथ आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप को भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो वहां से ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। साथ ही साथ यदि आप हमारे लेक्चरों को भी देखना चाहते हैं, उनकी भी लिंक पड़ी हुई है जो आपके लिए हर एग्ज़ाम के लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं, स्पेशली उत्तराखंड समूह एग्ज़ाम। तो चलते हैं दोस्तों, इस जो आज की न्यूज़ है इसको आपको समझाने का और बताने का प्रयास करते हैं। उत्तराखंड में डॉक्टरों के 763 पदों पर भर्ती होगी जल्द। तो दोस्तों आप लोग अवगत होंगे, इस वक्त हमारा पूरा विश्व कोरोना महामारी की चपेट में आया हुआ है और हमारा भारत देश भी इससे अछूता नहीं है और हमारी प्रदेश सरकार उत्तराखंड सरकार भी इससे अछूती नहीं है। तो इसके लिए का प्रयास करते हैं। राज्य सरकार ने डॉक्टरों के 763 पदों पर भर्ती के लिए उत्तराखंड चिकित्सा आयोग को भर्ती का प्रस्ताव भेजा है। स्वास्थ्य विभाग ने हाल ही में सरकार को साधारण ग्रेड डॉक्टरों के 763 पद लंबे समय से खाली चलने की जानकारी दी थी। इसके बाद मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने इन पदों को तत्काल भरने के निर्देश दे दिए थे। तो मंगलवार को शासन ने चिकित्सा चयन आयोग को प्रस्ताव भेज दिया है। सरकार बीते 3 साल से राज्य में डॉक्टरों के पद भरने के प्रयास कर रही है। इसी क्रम में अभी तक 500 से ज़्यादा डॉक्टरों की उत्तराखंड में नियुक्ति हो चुकी है और भर्ती हो चुकी है। अब शासन द्वारा भेजे गए इस ताज़ा प्रस्ताव के अनुसार यदि डॉक्टर मिल गए तो राज्य में डॉक्टरों की कमी लगभग दूर हो जाएगी। तो एक सवाल आप लोगों का हमारे से यह पूछा जाता है कि सर जो उत्तराखंड में भर्ती आती है सिर्फ अखबारों में आती है और हमें रियल लाइफ में देखने को नहीं मिलती है। तो आपको अवगत कराएं दोस्तों, हमारा काम है आपको थोड़ा सा अवगत कराना और यह कार्य हमारा है कि हम आपको अवगत कराते कि यह भर्ती आने वाली है, सरकार ने इसकी अनुमति दे दी गई है और आयोग को इस तरह की घटनाएं हो चुकी हैं। तो आपका एक काम करना है दोस्तों, आपको अपडेट रहना है। यदि भर्ती आए ना आए यह सरकार के ऊपर है दोस्तों, इसके लिए हमें सरकार को फोर्स भी करना चाहिए। तो उत्तराखंड में जल्दी ही 763 पदों पर भर्ती होगी जल्द। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो इस तरह की न्यूज़ समय समय पर अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, बगल में बेल आइकन ऑन करना ना भूलिएगा। साथ ही साथ इससे पिछली भर्ती की अपडेट आपको चाहिए तो उसकी भी लिंक पड़ी हुई है नीचे पे, तो जहां पर आपको हर भर्ती की अपडेट दी गई है, पुलिस भर्ती की और भी भर्तियां जो आने वाली हैं उनकी। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपको हमारे वीडियोज कैसी लगी इसके संबंध में कोई आपकी कमेंट हो तो ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।